Hi friends, myself Dr.Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक कंडीशन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है Tinnitus. मैं आपको बताऊँगी कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ Homeopathic मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आखिर Tinnitus क्या होता है? तो Tinnitus का मतलब है कि आपको कानों में अजीब से साउंड सुनाई देने लग जाना, जैसे कि आपको रिंगिंग साउंड सुनाई दे सकता है। साउंड का कोई भी एक्सटर्नल सोर्स नहीं है, एक्चुअली में कोई भी साउंड नहीं होता, ये साउंड सिर्फ आपको ही सुनाई देता है। ये काफ़ी कॉमन कंडीशन है और ऐसा देखा जाता है कि 15 टू 20% लोगों को लाइफ में एक ना एक बार ये कंडीशन ज़रूर होती है। Tinnitus होने का कोई ना कोई अंडरलाइंग कॉज होता है, जैसे कि एज रिलेटेड Tinnitus भी हो सकता है। जब भी किसी पर्सन की एज एडवांस होती है तो उनको एयर में काफ़ी सारी प्रॉब्लम हो सकती है, तो उसके बाद भी उन्हें कानों में अजीब से साउंड सुनाई दे सकते हैं। अब मैं आपको इसका सिम्टम बता देती हूँ कि अगर किसी पर्सन को Tinnitus हुआ है तो उसमें क्या-क्या सिम्टम्स डेवलप होने लग जाते हैं। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम यही है कि कोई भी एक्सटर्नल नॉइज़ नहीं होने के बाद भी पर्सन को कान में अजीब से साउंड सुनाई दे सकते हैं, नॉइज़ आ सकती है, पर्सन को रिंगिंग साउंड सुनाई दे सकता है। इसके अलावा पर्सन को बजिंग साउंड, रोरिंग साउंड या फिर क्लिकिंग टाइप का साउंड भी आ सकता है। कई बार पर्सन को हमिंग या फिर हिसिंग साउंड भी आ सकता है। Tinnitus में पर्सन को जो साउंड सुनाई देता है वो डिफरेंट पिच के हो सकते हैं, जैसे कि कुछ साउंड बहुत ज़्यादा लाउड हो सकता है, कुछ साउंड लो पिच का हो सकता है या फिर कुछ हाई पिच का भी हो सकता है। पर्सन को साउंड के वजह से काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंस फील होती है, उनका जो कंसंट्रेशन है किसी भी काम को लेके वो कम होने लग जाता है। ऐसे पर्सन को स्ट्रेस और एंजाइटी भी फील होने लग जाती है और कांस्टेंट नॉइज़ के वजह से इन्हें हेडेक की कंप्लेंट भी हो सकती है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि पर्सन को Tinnitus के साथ ही साथ माइग्रेन या फिर वर्टाइगो की कंप्लेन होने लग जाती है। ऐसे लोगों को चक्कर भी आने लग जाते हैं और इन्हें वॉमिटिंग की कंप्लेन भी हो सकती है। Tinnitus में कई बार पर्सन को कंटिन्यूअस नॉइज़ आने लग जाता है या फिर उन्हें कुछ पर्टिकुलर टाइम में भी नॉइज़ आ सकता है। अब मैं आपको इसका कॉज बता देती हूँ कि आखिर क्या रीज़न है किसी पर्सन को Tinnitus होने का। तो Tinnitus होने का अब तक कोई भी एग्जैक्ट कॉज नहीं पता, लेकिन कई सारी डिजीज़ है, कई सारे अंडरलाइंग कॉज है जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। जैसे कि अगर किसी पर्सन को हेयरिंग लॉस की कंप्लेन है तो ऐसे लोगों को ये कंप्लेन हो सकती है।
अगर किसी पर्सन को एयर के जो बोन्स है उसमें इंजरी हुई है या फिर उसमें किसी भी तरीके का कोई इन्फेक्शन हुआ है तो ऐसे लोगों को भी Tinnitus की कंप्लेन हो सकती है। इसके अलावा एयर इन्फेक्शन या फिर एयर में ब्लॉकेज होने की वजह से भी पर्सन को ये कंडीशन हो सकती है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि पर्सन को कानों में बहुत सीवियर इन्फेक्शन होता है, इन्फेक्शन उन्हें बैक्टीरियल भी हो सकता है या फिर उन्हें ज़्यादा एयर वैक्स के प्रोडक्शन की वजह से भी कानों में इन्फेक्शन या फिर ब्लॉकेज हो सकती है, तो उसके वजह से भी पर्सन को कानों में अजीब सा साउंड सुनाई दे सकता है। इसके अलावा Tinnitus होने का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉज है इंजरी। अगर किसी पर्सन को हेड या फिर नेक में किसी भी तरीके की इंजरी हुई है, कोई एक्सीडेंट हो गया था, तो उसके बाद भी पर्सन को अजीब सा नॉइज़ या फिर साउंड सुनाई दे सकता है। इसके अलावा कुछ मेडिकेशंस भी रिस्पॉन्सिबल है, जैसे कि अगर आप बीमार हुए थे तो आप कोई एंटीबायोटिक का यूज़ कर रहे हैं तो उसके बाद भी आपको Tinnitus की कंप्लेन हो सकती है। आप कोई एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन का यूज़ कर रहे हैं या फिर आप किसी पेन किलर का यूज़ करते हैं तो उसके बाद भी आपको ये कंडीशन टेम्परेरी हो सकती है। Tinnitus उन लोगों में बहुत ज़्यादा कॉमन है जिन्हें मलेरिया हुआ था और उसके बाद उन्होंने एंटी मलेरियल ड्रग का यूज़ किया था, तो उसके बाद भी उन्हें Tinnitus की कंप्लेन हो सकती है। या फिर अगर कोई फीमेल आई पिल या फिर कोई कॉन्ट्रसेप्टिव पिल्स का यूज़ करती है तो, तो उसके बाद भी उन्हें साउंड आ सकते हैं कानों में। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को डिप्रेशन है, स्ट्रेस है, एंजाइटी है और वो किसी एंटी डिप्रेशन मेडिसिन का यूज़ कर रहे हैं तो ऐसे लोगों को भी Tinnitus हो सकता है। इसके अलावा मीनियर्स डिजीज़ एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कॉज है। मीनियर्स डिजीज़ एक तरीके का इनर एयर डिसऑर्डर है और इसमें ऐसा देखा जाता है कि कानों में जो फ्लूइड प्रेशर है उसमें चेंजेस होने लग जाते हैं और उसके वजह से पर्सन को Tinnitus की कंप्लेन हो सकती है। इसके अलावा अगर किसी पर्सन के एयर बोन में चेंजेस हो रहा है, डीजनरेशन हो रहा है या फिर कानों की जो बोन्स है उसमें कोई इंजरी, इन्फेक्शन है तो ऐसे लोगों को भी ये कंप्लेन हो सकती है। अगर किसी पर्सन के एयर बोन में कोई ग्रोथ हो रही है, एबनॉर्मल ग्रोथ हो रही है तो ऐसे लोगों को भी ये कंडीशन हो सकती है। इसके अलावा कई सारे डिजीज़ में Tinnitus हो सकता है, जैसे कि अगर किसी पर्सन को डायबिटीज़ है या फिर अगर किसी पर्सन को एनीमिया है तो ऐसे लोगों को भी कानों में अजीब सा साउंड आ सकता है। अगर किसी पर्सन को कोई ऑटो इम्यून डिजीज़ है जैसे कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस है या फिर किसी पर्सन के बॉडी में खून की कमी है, एनीमिक पर्सन है, तो ऐसे लोगों को भी Tinnitus की कंप्लेन हो सकती है। अब मैं आपको इसका रिस्क फैक्टर बता देती हूँ कि आखिर कौन-कौन से लोग सबसे ज़्यादा रिस्क में हैं जिन्हें ये कंडीशन हो सकती है। तो ज़्यादातर ऐसा देखा जाता है कि जिन लोगों का एक्सपोजर लाउड साउंड से होता है ऐसे लोगों को ये कंडीशन बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। जैसे कि अगर आपका घर या फिर वर्क प्लेस किसी ऐसी जगह है जहाँ बहुत ज़्यादा शोर है, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक की आवाज़ आती है, तो ऐसे लोगों को ये कंडीशन हो सकती है। इसके अलावा अगर आपका प्रोफेशन ऐसा है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा लाउड साउंड सुनना हो, जैसे, जैसे कि आप कोई म्यूजिशियन है या फिर आप किसी कंस्ट्रक्शन साइट पे वर्क करते हैं, किसी फैक्ट्री में काम करते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा साउंड आता है, तो ऐसे लोगों को ये कंडीशन होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके अलावा ओल्ड एज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रिस्क फैक्टर है। जैसे जैसे आपकी एज एडवांस होती है आपको Tinnitus की कंप्लेन होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। Tinnitus ज़्यादातर मेल्स में कॉमन है एज़ कंपेयर टू फीमेल, क्योंकि मेल्स बहुत ज़्यादा टोबैको, स्मोकिंग, अल्कोहल का यूज़ करते हैं, उसके वजह से उनके चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि उन्हें कानों में रिंगिंग साउंड सुनाई देने लग जाए। अब मैं आपको कुछ Homeopathic मेडिसिन बता देती हूँ जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मेडिसिन जैसे कि आप नेट्रम सैलिसाइलिकम मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं थर्टी पोटेंसी में। इसके अलावा आप ग्रेफाइटिस थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप कैलीम्यूर थर्टी या फिर चीनोपोडियम थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये सारी की सारी मेडिसिन Tinnitus के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। आप फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये था Tinnitus. मैंने आपको बताया कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है, और साथ ही साथ कुछ Homeopathic मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जब बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.